हेलो नमस्कार my dear students, आज की इस क्लास में मैं आपको class 12th Hindi 100 mark के काव्य खंड के दूसरे चैप्टर पद जो कि सूरदास जी ने लिखे हैं उसके सभी अर्थ को बताएंगे, इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे। अगर आप इस वीडियो को अच्छे से देख लेते हैं तो इस चैप्टर से जितने भी ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा आप उसको आसानी से सॉल्व करेंगे। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि इसके आंसर को कैसे लिखा जाएगा जिससे आपका रिजल्ट बेस्ट बने। तो चलिए सबसे पहले सूरदास जी के थोड़ा सा परिचय को जानते हैं, उसके जीवनी के विषय में थोड़ा जानते हैं। तो सूरदास जी जो श्री कृष्ण भगवान को अपने ईश्वर मानते थे, तो सूरदास जी का जन्म सन 1478 ईस्वी के आसपास माना जाता है। वे दिल्ली के निकट सीही नामक गांव के रहने वाले थे। सीही नामक गांव के रहने वाले थे। उनके गुरु का नाम महाप्रभु वल्लभाचार्य था। वे पर्यटन, सत्संग, कृष्ण भक्ति और वैराग में रुचि लेते थे। जन्म से अंधे थे अथवा बड़े होने पर दोनों आंखें, आंखें जाती रही। उनकी प्रमुख रचनाओं जैसे आपको हो गया सूरसागर, साहित्य लहरी, सूरसागर हो गया, सूरसागर हो गया, साहित्य लहरी हो गया, राधार सकीले हो गया, सुरसावली इत्यादि। इसका क्या है, ये प्रमुख उसकी रचनाएं हैं। इस पाठ यानी कि इस पद में, प्रस्तुत पाठ में दोनों पद सूरदास रचित सूरसागर से लिया गया है। सॉरी, यहाँ सागर होगा। इस पदों में सूर की काव्य और कला से संबंधित विशिष्ट प्रतिभा की अपूर्व झलक मिलती है। प्रथम पद में दुलार भरे कोमल मधुर स्वर में सोए हुए बालक कृष्ण को भोर होने की सूचना देते हुए जगाया जा रहा है। द्वितीय पद में पिता नंद की गोद में बैठकर बालक श्री कृष्ण को भोजन करते दिखाया गया है। तो आइए उसके लाइन बाय लाइन को हम हिंदी में एक्सप्लेन करते हैं। तो प्रथम पद में है, जागिए ब्रजराज कुंवर कंवल कुसुम फूले, कुमुद वृंद संकुचित भय भृंग लता फूले। यानी कि कहते हैं अगर इसको लिखेंगे, देखिए इस टाइप से अगर आपको दे देगा बोर्ड एग्जाम में 4 नंबर का क्वेश्चन इस टाइप से आपको पूछेगा, कहेगा कि व्याख्या करें, तो इसको कैसे करेंगे, लिखेंगे कि प्रस्तुत पद वात्सल्य भाव के हैं और सूर सागर से संकलित है, जिसमें सूरदास जी मातृ स्नेह का भाव प्रदर्शित कर रहे हैं। माता यशोदा अपने पुत्र कृष्ण को सुबह होने पर जगा रही है। वह कहती है कि हे ब्रज के राजकुमार, अब जाग जाओ, कमल पुष्प खिल गए तथा कुमुद भी बंद हो गए, कहते हैं कि कुमुद वृंद संकुचित भय भुंग लता फूले। कुमुद रात्रि में ही खिलते हैं क्योंकि इनका संबंध चंद्रमा से है। भ्रमर कमल पुष्पों पर मंडराने लगे हैं। अब नेक्स्ट दूसरा है कि तमचूर खग सोर सुनह बोलत बनराई, रामती गौ खरी कनी में बछड़ा हित धाई। अर्थात प्रस्तुत पद वात्सल्य भाव के हैं और सुर सागर से संकलित है, जिसमें सूर जी मातृ स्नेह का भाव प्रदर्शित करते हैं। ये तो आपको सब में आएगा। तो फिर यहाँ से लिखना है कि माता यशोदा अपने पुत्र, इसमें माता यशोदा अपने पुत्र कृष्ण को सुबह होने पर जगा रही है। वह कहती है, हे ब्रज के राजकुमार, अब जग जाओ, सवेरा होने के प्रतीक मुर्गे बांग देने लगे हैं और पक्षियों व चिड़ियों का कल रव प्रारंभ हो गया है। गौशाला में गाय बछड़ों के लिए रंभा रही है। नेक्स्ट है कि विदु विधु मलिन रवि प्रकाश गावत नर नारी, सूर श्याम प्रातः उठो अंबुज कर धारी। अर्थात सूरदास जी कहते हैं, इसमें लिखे हैं कि सूरदास जी कि माता यशोदा अपने पुत्र कृष्ण को सुबह होने पर जगा रही है। वह कहती है, हे ब्रज के राजकुमार, अब जग जाओ, चंद्रमा का प्रकाश मलिन हो गया, अर्थात चांद चुप गया यानी छुप गया तथा सूरज निकल आया। नर नारियां प्रातः कालीन गीत गा रहे हैं, अतः हे श्याम सुंदर, अब तुम जाग उठो। सूरदास कहते हैं कि यशोदा बड़ी मनुहार करके श्री गोपाल को जगा रही है। वे कहती है, हे हाथों में कमल धारण करने वाले कृष्ण उठो। नेक्स्ट पंक्ति है कि जेवत श्याम नंद की कन्या, कछु खात कछु धरणी गिरावत छवि निरखती नंद रनिया। तो कहते हैं माता श्री कृष्ण नंद की गोद में, फिर तुलसीदास ये सॉरी सूरदास जी फिर दूसरे पद में लिखते हैं कि श्री कृष्ण नंद की गोद में बैठकर भोजन कर रहे हैं। वे कुछ खाते हैं, कुछ धरती पर गिराते हैं तथा इस मनोरम दृश्य को नंद की रनिया माँ यशोदा देख रही है। बरी बड़ा बेसन बहु भातनी व्यंजन विविध अग्निया, डारत खात लेत अपनो कर रुचि मानत दधि दोनिया। अर्थात श्री कृष्ण नंद की गोद में बैठकर भोजन कर रहे हैं। उनके खाने के लिए अनगिनत प्रकार के व्यंजन जैसे बेसन के बाड़े, बरियां इत्यादि बने हुए हैं। वे अपने हाथों से कुछ खाते हैं और कुछ गिराते हैं, लेकिन उनकी रुचि केवल दही के पात्र में अत्यधिक होती है।
कहते हैं मिश्री दधि माखन मिश्रित करी मुख नावत छवि धनिया आपुन खात नंद मुख नावत सो छवि कहत न बनिया। अर्थात श्री कृष्ण नंद की गोद में बैठकर भोजन कर रहे हैं, उन्हें दही अधिक पसंद है। वे मिश्री दही और मक्खन को मिलाकर अपने मुख में डालते हैं। यह मनोरम दृश्य देखकर माँ यशोदा धन्य हो जाती है। वे खुद भी खाते हैं, कुछ नंद जी के मुंह में डालते हैं। ये मनोरम छवि का वर्णन करते नहीं बनता। नेक्स्ट है कि जो रस नंद यशोदा बिलसत सो नहीं तिहु भुवनिया। भोजन करी नंद अचमन लिन्हो मांगत सूर जुठनिया। अर्थात श्री कृष्ण की गोद में बैठकर भोजन तो कर रहे हैं, इस दिव्य क्षण का जो आनंद नंद और यशोदा को मिल रहा है यह तीनों लोकों में किसी को प्राप्त नहीं हो सकता। भोजन करने के बाद नंद और श्री कृष्ण कुल्ला करते हैं और सूरदास उनका जूठन मांग रहे हैं। तो my dear students, इसका हमने पूरे एक्सप्लेन कर दिए हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे, और आपको किस-किस चैप्टर का सारांश चाहिए आप हमें बताएंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक जय हिंद।